हेलो दोस्तों, वल्काम बैक टो माय चैनल, आज की सड़ा में हम बात करने वाले है, सावलेंग की एपिसल एपिसोड 29 की पार्ट वन पर, तो आप इडिया को यह अंट तक जरू देखना है, चलो वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो शुरू होता है, हमें तैंग संग अक्टिवर करकर जेतना जल्दी हो सके, मैं उन दोनों को डूंड सकता हूँ, थाकि हम जेतना जल्दी हो सके, उन्हें डूंड कर उनको जल्दी से बचाएंगी, और उसके साथ मेरी माइनट पवर, मैगजिन में लेवत तक पहुंचिके है, सबसे 38 सीची में लवत आई है, जिसके साथ ही, तैंक्सन शहों से कहता है, अभी के लिए तुम मुझे प्रेटरक्ट करो, मैं दामिंग और अर्मिंग को डूंडता हूँ, यह केते नीचे बेट जाता है, अपनी ब्लू सुलर डूमिंग को याक्टिवेट करता है, और यहाँ पर तैंक्सन अपनी ब्लू स इन दोनों एंप्रर को सर्ज कर सकूं, इसके साथ ही, हम देखते हैं तैंक्सन को, ब्लू स्वर्ब बेप्स को जंगल में सर्च कर रहा होता है, तबी उनको बिबी दम की पौजर नेजर आ जाती है, पूरी जंगल खराब हो चुके होती है, इसके बाद तैंक्सन को इनकी ड सकती है इस सुनकर शाओ गबरा जाती है अभी के लिए हम दोनों को उसके पास पहुंचना होगा मुझा यसा लगता है उनकी ओरा कम होती जा रहा है वो तुनों ज्यादा पेन में होंगे मुझा यसा लग रहा है इस पाइट एक या या दो दिन से नहीं चल रहा है कापी दिन करोंगा टैंक्षन अपनी स्पाइडर को निकाल कर वहां से तेजी से जाने लगता है सीजीन शिफ्ट होता है हमें दामिंग और अर्मिंग को दिखा जाता है जोकि बहुती तेजी से बाग रही होती हिं इन दोनों के पीचे कम से कम से सौल मास्टर पीचे पड़ी होती है पिर से आदाज हो जाएंगे, पिर से हमारे पीछे पढ़ जाएंगे, तबी अर्मिंग कहता है, ये लोग जरा भी अच्चा नहीं है, हमको कापी ज़्यदा लुक्सान पहुंचाए है, इन सारे सॉल मास्टर में से, वो दोनों सॉल मास्टर है, उनकी पुजन स्किल टाइम को रोक सकती है, हम दोनों एकी जगा पर जाम हो सकती है, वो कापी ज़्यदा डेंजरा सॉल टेकनिक है, ये दोनों इस टेकनिक को यूज ना किया हो तो, हम इतना पेल में नहीं होते है, हम देखते हैं वो सॉल मास्टर को, इस टेकनिक के आजाथ हो जाती है, पिर से उनकी पी को होता है वह वहीं पर ही ब्योश हो जाता है अर्मिंग इसको देखकर इसको उटाय Nathan कि कोशिश करने लगता है यहां से जितने जल्दी हो सके उतना जल्दी यहां से जिक नहीं कर सकता है तुम इहां से चले जाओ अभी के लिए अनिमरी टाइम में तुम्हें एक्टिला ही ज करता है इसकी वाज़से सारे सौल मास्टर नीचे गिर जाती है इसको देखकर फ्लावर ग्राइंड सौल मास्टर कहता है अभी के लिए इतना इंचुर्ट तो हो चीकी है फिर भी इस पाइट कर रहे है एक कापी ज्यदा पॉर्पुल है सच में इस दोनों टार डू की होने की काबिल है इनकी सौल लिग को हमारी एम्परार अब जोर करने मली है इसके बाद हमारी एम्परार कापी जिधा पॉर्पुल हो जाएगा इसके बाद